तो क्या नागरिक्ता का मामला तो केंद्र का मामला होता है कि है ना तो वो लागू नहीं किया जाएगा वो बात नहीं है वो तो सेंटर के लोग हैं वो पासपोर्ट ऑफिस और ये सब करेंगे वो सारा नागरिक्ता देने का जिसको देना है दें आप है ना जैसे आप पहले लेकिन बाद है कि वो नैशनल रेजिस्टर होना चाहिए कि नहीं है, क्या आप अपने बाप दादाओं का प्रमान देना चाहेंगी, कि वो यहां पैदा हुए थे कि नहीं होना चाहिए, चाहते हैं आप देना, आप घर में जाके आप को यह इंसल्ट नहीं लगता है, कि आप से कोई document मांगे कि आप हिंदुस्तानी है या नहीं है कोई भी हो तो उस line में तो सब खड़े रहेंगे तो फिर आप decide कीजे कि आप कौन सा दस्तावेज लेकर आएंगे दिखाने के लिए कि आप इस हिंदुस्तानी है या नहीं है और कोई पूछने वाला की जमीन की रजिश्ट्री दिखाओ तब हम कहेंगे कि आप इस देश के नागरिक है या नहीं है तो इतना insult आप बरदाश्ट कर सकते हैं कीजिए तो ये साफ है ना कि खुद ही वहाँ उधारन दे रहे थी कि देश दुनिया के अलग-अलग देशों से लोग आये तो हमने बसाया अभी तक वो खुद कह रहे हैं कि इस कानून के ताद जो भी नागरिक्ता का कानून हम नागरिक्ता देते रहे हैं तो जब हमने सबको नागरिक्ता दी है तो हम उसी कानून से सबको नागरिक्ता क्यों नहीं दे सकते हैं लिखा क्यों गया ये लिखा इस ले गया कि हम बैट कर बहस करें और ये सरे के तर्ग चलाया जारा है कि ने हमको किसी का अधिकार नहीं लिया गया आपने किसी का अधिकार लिया नहीं किसी का नाम नहीं लेकर उसका अधिकार छिन लिया है ना तो बहुत सारा जो डिमोक्रिस ये उतने का खेल है ये तो ये उन्होंने वो खेल कर दिया है अब वो गली महलों में हिंदू-मुस्लिम चर्चा चल रही है तो जिसमें वो सफ़ों लोग है तो वाटसब इन्वर्सिटी का मेटेरियल अगर आप देखेंगे ना तो इतने खतरना किस तरफ पर फैलाया जा रहा है तो ठीक है अगर लोगों को यही तैय करना है कि बच्चों को लड़कों को खासकर सामप्रदाइक बनाना है आपका फैसला है तो कहता हूं कि भाई दंगाई मत बनाना डॉक्टर बना लेना मैं तो साब साब बोलता हूं कि यह नहीं चलेगा और यह क्यों चलना चाहिए इस देशन